जागरंजोज.com के इस वीडियो में आप सभी का स्वागा थे दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं SBI Apprentice Notification 2020 के बारे में 8500 पोस्ट निकाले गई हैं इसके बारे में हम डिटेर में बात करेंगे लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं अगर आप इस आर्टिकल को पढ़ना चाहते हैं तो आप इस आर्टिकल को हमारी वेबसाइट www.jaranjoj.com पर विजिट करके पढ़ सकते हैं इसके अलावा हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डिरेक्ट लिंक इस आर्टिकल का प्रोवाइट कर देंगे चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं SBI Apprentice Notification के बारे में आप इस आर्टिकल में नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यहाँ पर हमने कुछ important details आपको दी हुई है तो job summary आप यहाँ पर देख लिजे तो यह 8500 post के लिए total SBI Apprentice Notification निकाली गई है जहाँ पर आपको online apply करना है और आपको अगर download करना है SBI Recruitment 2020 और 21 Notification तो वो भी उसकी भी सुविदा हमने आपको यहाँ पर दी हुई है इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे तो notification यह 20 November को निकाली गई और last date submission के लिए 10 December 2020 रखी गई है तो यहाँ पर आप देखेंगे नीचे हमने important dates भी पताई हुई है इसके अलावा हम आपको eligibility criteria, age limit, selection criteria कैसे आपको selection होगा इसके बारे में भी जान करी देंगे तो important dates आपको ध्यान में रखनी है 20 November से इसकी online application की शुरुबात हो गई है 10 December 2020 online application को submit करने की आखरी तारिक है exam date जो है वो tentatively January 2021 में conduct कराया जाएगा उसके बारे में हम आपको जान करी देंगे जैसा ही इसकी exam date आती है तो SBI Apprentice 2020 की जो vacancy details है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं total number of vacancies है 8500 location, local language और tentative number of training seats कितनी होंगी हर एक state में language के हिसाब से तो उसके बारे में यहाँ पर detail में जान करी दी है वो आप देख सकते हैं जिस भी state से आप आते हैं उसके हिसाब से यहाँ पर जान करी पूरी आपको detail में दी हुई है इसके अलावा दूस्तों अब हम चलते हैं आगे और बात करते हैं SBI Apprentice 2020 eligibility criteria क्या जरूरत है अगर आपको apply करना है तो क्या पढ़ाया आपने की होनी चाहिए तो educational qualification में graduation की जरूरत है किसी भी recognized university या फिर institute के जरिये से तो SBI Apprentice 2020 में age limit है 20 साल से लेकर 28 साल तक तो अगर आपकी उमर 20 साल से 28 साल तक है तो आप apply कर सकते हैं अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं SBI Apprentice 2020 stipend की तो stipend of 15,000 रुपे पर बंद जो है वो first year में दिया जाएगा रुपीज 16,500 पर मंद दूरिं second year यहाँ पर यहाँ पर यह भी बात बताया है कि Apprentice are not eligible for any other allowances and benefits तो इस बात को भी आपको दियान में रखना है अब selection procedure के बारे में बात करें तो यहाँ पर selection जो है आपका होता है online return test के जरीए और test of local language के जरीए तो यह जो दो test हैं वो होते हैं SBI Apprentice 2020 exam pattern की बात यहाँ पर कर लेते हैं तो SBI Apprentice 2020 के written test में आपसे क्या-क्या पूछा जाता है तो देखिए यहाँ पर general law financial awareness, general English, quantitative aptitude, reasoning ability और computer aptitude और यहाँ पर आपको बता दें कि यह जो exam होता है इसमें 100 marks का exam होता है एक घंटे में आपको exam देना होता है अंग्रेजी और हिंदी भाषा में exam लिया जाता है सिर्फ उस section को सिर्फ अंग्रेजी में पूछा आता है जो अंग्रेजी का ही section होता है जनरल English का वो हिंदी में नहीं होता है इसके बारे में तो आपको पता ही है तो यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि गलत आंसर के लिए वन बाय फोर्थ मार्क का डिटक्शन होगा किसी भी एक सब्जेट के लिए कोई भी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क नहीं है जब लोकल लाइंग्विज की टेस्ट की बात यहाँ पर करें तो तो पहला आपका एक्जाम होगा जिसके बारे में अभी हमने बात करी आप उसको क्वालिफाइ कर लेंगे तो आपका लोकल लाइंग्विज टेस्ट होगा तो अगर आप फेल कर जाते हैं इसमें तो आपका स्लेक्शन नहीं होगा आपको कहा जो है दसमी और बार्मी स्टेंडर्ट की माक्षी स्टिफिकेशन एविडेंस जो है वो देना होगा और साथ यहां पर लेंशन करके बताया गया है कि इस बात का आपका धियान रखना है अपका जात देखें तो इंगेजमेंट और सेलेक्टेट अपरेंटिस इस सब्जेक्टेट तो हिस और हर बिंग डिलिए अब आपको हमने कुछ हाइब लिंक प्रवाइट के हुए है अगर आप डाउनलोड करना चाहते है अप इस पर जैसे क्लिक करेंगे यह नोटिफिकेशन यहां पर दी गई है इसको आप सेफ करना चाहते हैं तो पीडिएफ में आप सेफ भी कर सकते हैं तो पूरी डिटेल जो है नोटिफिकेशन आप यहां पर देख सकते हैं इसको डाउनलोड कर सकते हैं ऑनलाइन अप्लाइ करना है तो आप इस पर क्लिक करें यह आपको रिट्रेट करतेगा यहां पर यहां पर आप अप्लाइ कर सकते हैं ऑनलाइन Official Website पर आना है Official Website पर क्लिक कीजे या आप Official Website पर आ जाएंगे SBI की यहां से भी चानकरी जो चाहते हैं वो ले सकते हैं दोस्तों आपको बता दें कि recruitment कैसे होगा इसके बारे में आपको बता जाएं कि एक्जाम होगा आपको apply करना होगा 10 December 2020 से पहले पहले और आपको अपना application सब्मेट करके उसके बास wait करना होगा जब आपके exam dates डेकलेर की जाएंगे जैसा कि बताया हमने tentatively यह 2021 में होगी और इस मन्त में नहीं होगी December में भी नहीं होगी 2020 में यह tentatively 2021 में रखी जाएंगी और उसके बाद आप यह भी ध्यान अकिएगा जब आप अपना online application भर रहे हो उसके बाद print out जरूर ले लें क्योंकि वो आपके आगे future में काम आएगा SBI Apprentice 2020 application fees की बात करें आपर तो General OBC EWS के लिए 300 रुपे है SST के लिए और PWD category के लिए निल है कोई भी फीज नहीं है तो दोस्तों यह थी जानकारी SBI Apprentice notification 2020 के बारे में जहां पर 8500 पोस्ट निगा ली गई है अगर आप apply करना चाहते हैं या आपके कोई दोस्ट apply करना चाहते हैं तो उन तक इस वीडियो को जरूर पहुचाएए शेर करिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक आपने हमारे चाहन को तो जरूर सब्सक्राइब करें और देखते रहे हैं